आज जिस कहानी की बात हम करने वाले हैं बहुत ही अच्छी कहानी है और जीवन में उतारने लायक है। देखते हैं क्या कहती है कहानी। द टू बैग्स, दो थैले। वंस, एक बार क्या हुआ, a wise man was gifted two bags. एक बुद्धिमान व्यक्ति को दो थैले उपहार के रूप में दिए गए। One bag had his neighbour's fault. एक बैग में क्या था, उसके पड़ोसियों की गलतियाँ थी। ये देखो, इसके द्वारा और इस व्यक्ति को ये दो थैले दिए गए। एक थैले में इस व्यक्ति के पड़ोसियों की गलतियाँ थी। द अदर बैग, और जो दूसरा थैला था, हैड हिज फ्लास। फ्ला का मतलब होता है दोष, कमियाँ। और दूसरे थैले में उसकी खुद की कमियाँ थी, खुद के दोष थे। विच, विच ये विच आया है यहाँ पर हिज, इसके लिए, किस बैग के लिए, उस बैग के लिए जिसमें उसकी खुद की गलतियाँ थी। Which he was told to carry in front. जिस बैग में इस व्यक्ति के खुद के दोष थे उसके बारे में उसको बताया गया। He was told to carry in front, उस व्यक्ति को ये बताया गया। देखो फ्रंट का मतलब होता है आगे, कैरी यानी ले जाना। उस व्यक्ति को बताया गया कि ये दो थैले आपको रखने हैं, एक को पीठ के ऊपर, पीठ के पीछे टांगना है और एक को आपकी, आपके आगे टांगना है। टू कैरी इन फ्रंट यानी कि दूसरे थैले के संबंध में जिस थैले में उसके स्वयं के दोष थे उसे आगे रख कर ले जाने के लिए कहा कि भाई तुम्हें अपने दोषों को हमेशा आगे रखना है, अपने वाले थैले को आगे रखना है। He had to say to others about his faults. देखो हैड टू का मतलब होता है करना था, करना पड़ा। He had to say to others, उसे दूसरे लोगों से कहना था। क्या कहना था? अबाउट हिज फॉल्ट्स, अपनी गलतियों के बारे में। यानी कि जब उसे बैग दिए गए तो कहा गया कि भाई ये जो थैला है ये पड़ोसियों की गलती का है, इसे अपनी पीठ पे टांग लो, और जो खुद की गलतियों का थैला है इसे अपने आगे टांग लो, और जब भी लोगों से बात करोगे तो अपनी गलतियों के बारे में ही करना। He had to say to others about his faults, उसे दूसरों से अपनी गलतियों के बारे में कहना था। बाय मिस्टेक, लेकिन गलती से, the man put his bag on his back. Back का मतलब होता है पीठ। लेकिन गलती से क्या हुआ कि व्यक्ति ने खुद की गलतियों का थैला तो पीठ के ऊपर टांग लिया He would look into the wrong bag, अब वह ब-, गलत बैग में देखता। भाई खुद की गलतियों का जो थैला था वो तो इसने पीठ पे टांग लिया और पड़ोसी की गलती का जो थैला था वो इसने आगे टांग लिया। अब यहाँ पे ये जो वुड है ना, वुड का हम प्रयोग करते हैं, वुड के कई प्रयोग होते हैं, उनमें से एक प्रयोग होता है पास्ट में कोई काम आप करते थे उसके लिए हम वुड लगाते हैं। तो गलती से क्या हुआ, इस व्यक्ति ने the man put his bag on his bag, कि खुद का, खुद की गलतियों का जो बैग था वो तो इसने अपनी पीठ पे टांग लिया और पड़ोसी का जो थैला था उसको आगे टांग लिया। He would look into the wrong bag, अब वह गलत बैग में देखता था। And tell everyone of his neighbour's fault, और हर किसी को अपने पड़ोसी की गलतियों के बारे में बताता था। इन डूइंग सो, ऐसा करने में, यानी कि ऐसा करते हुए, he faced a lot of problems. Face का मतलब है सामना करना, अ लॉट ऑफ का मतलब होता है कई सारी, खूब सारी। इन डूइंग सो, ऐसा करते हुए, he faced a lot of problems, उसने कई सारी समस्याओं का सामना किया, यानी कि उसके सामने कई समस्याएँ आई। क्योंकि गलती ये हो गई कि खुद की जो गलतियाँ थी उसको तो अपने पीठ के पीछे टांग लिया और पड़ोसियों की गलतियों को आगे टांग लिया, और अब जिससे भी बातें करता तो पड़ोसियों की गलती के बारे में ही बात करता, तो कई सारी लड़ाइयाँ होने लगी, कई सारी प्रॉब्लम्स होने लगी। He went to the wise man, अब ये जो व्यक्ति था उस वाइज मैन के पास गया, यानी कि इस संत के पास गया जिसने उसे थैले दिए थे। अगेन दोबारा से, एंड टोल्ड हिम, और इस व्यक्ति ने, ये जो संत थे या ये जो व्यक्ति थे जिन्होंने इसे दो थैले दिए थे, he went to the wise man again and told him about his mistakes, और उसने अपनी गलती के बारे में बताया। He went to the wise man. देखो इसमें क्या हुआ है, ये जो कहानी है ना, इसमें क्या है कि थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहाँ पे ढंग से समझ में नहीं आ रहा कि वाइज मैन इस आदमी के लिए आया है या फिर इस आदमी के लिए आया है ना, ठीक से लिखने में थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है ना। तो कुल मिला के फाइनली क्या हुआ कि he went to the wise man again and told him about his mistakes. तो ये जो लाइन लिखी हुई है ना, इसका मतलब ये है कि ये जो संत दिख रहे हैं ये दोबारा से इस व्यक्ति के पास में आए और इन्होंने इस व्यक्ति को उसकी गलतियों के बारे में बताया।
The man corrected his mistakes. अब इस व्यक्ति ने क्या किया, अपनी गलतियों को सुधार लिया, यानी कि फिर से जो पड़ोसी की गलती का थैला था उसको पीठ पे टांग लिया और अपनी गलतियों के थैले को आगे टांग लिया। तो ध्यान में रखना, ये यहाँ पर है ना थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया है प्रिंटिंग मिस्टेक के कारण कि समझ में नहीं आ पा रहा था इस स्टोरी में कि भाई वाइज मैन कौन है, ये व्यक्ति है वाइज मैन या जो थैले दे रहा है। तो यहाँ पे वाइज मैन आया है एक्चुअली इस व्यक्ति के लिए, ये जो संत जैसे दिख रहे हैं ना, इनके लिए आया है वाइज मैन, और ये है ही, यानी कि एक सामान्य व्यक्ति। तो इस तरह से उसने क्या किया, अपनी गलतियाँ, गलतियों को सुधार लिया। फ्रॉम दैट डे, और उस दिन से, फ्रॉम दैट डे, उस दिन से, फ्रॉम दैट डे ऑन, उस दिन से। देखो जब हम ऐसे लिखते हैं ना दैट डे ऑन, यानी कि तब से ऐसा चल रहा है, तब से ऐसा हुआ। क्या, he lived a happy life, उसने एक खुशहाल जीवन जिया, उसने एक हैप्पी लाइफ जी। क्या मॉरल है इस कहानी का? मॉरल ये है कि दूसरों की गलतियाँ देखने से पहले अपने दोषों पर नज़र डालनी चाहिए। मॉरल है इसका कि we should always accept our mistakes, कि हमें हमेशा हमारी गलतियों को स्वीकारना चाहिए, यानी कि खुद की गलतियों को स्वीकारना चाहिए, एंड वर्क अपॉन देम, और उन गलतियों के ऊपर काम करना चाहिए, यानी कि उन गलतियों को सुधारना चाहिए, अपने आप को इम्प्रूव करना चाहिए। तो इस कहानी का मॉरल आप ये समझ सकते हो कि ठीक है, दूसरों में भी गलतियां होती हैं, हर व्यक्ति में जो है कमियां होती है, लेकिन उन कमियों को देखने से पहले ज़रूरी है कि हम अपनी कमियों को देखें और उनको सुधारें, उन पर जो है काम करें।